दोस्तों, मुझे Samsung Galaxy S21 FE इतना ज़्यादा पसंद था कि मैंने उस फ़ोन को एक बार नहीं बल्कि दो बार परचेज किया था। एक बार उसका एक्सिनोस वेरिएंट और एक बार स्नैपड्रैगन वेरिएंट। और अभी Flipkart के ऊपर Samsung Galaxy S21 FE हमें twenty seven thousand five hundred rupees में मिल रहा है। और अगर आप क्रेडिट कार्ड वगैरह, डिस्काउंट वगैरह सब कुछ मिलाकर देखें तो 26,000 में हम सभी S21 FE को परचेस कर सकते हैं। और आप में से बहुत लोग दोस्तों रिसेंटली अभी यूट्यूब पर सर्च भी कर रहे हैं कि क्या आप लोगों को S21 FE 2023 में, 2024 में परचेस करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या हमें बैटरी रेंट की प्रॉब्लम आएगी, क्या हमें हीटिंग की प्रॉब्लम S21 FE में आएगी। सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ कि क्या आपको 2024 में Samsung Galaxy S21 FE purchase करना चाहिए फॉर 27,500 रुपीज या फिर नहीं। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो इस वीडियो को दोस्तों मैं चार पार्ट में डिवाइड करने वाला हूँ, ज़्यादा लंबा मैं वीडियो को नहीं खींचने वाला हूँ बिकॉज मैंने दो चार वीडियो पहले ही S21 FE के रिगार्डिंग बना के रखे हैं। तो चार पार्ट में दोस्तों, पहले पार्ट में मैं ये कहने वाला हूँ कि मैंने दो दो बार क्यों S21 FE को परचेस किया, उसके बाद मैं negative positive S21 FE के बताने वाला हूँ, उसके नेगेटिव आप सभी को बताने वाला हूँ, लास्ट में दोस्तों कंक्लूजन में आप सभी को बताने वाला हूँ कि क्या आप लोगों को S21 FE लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले अगर बात करें दोस्तों कि मैंने दो दो बार परचेज S21 FE को क्यों किया था, तो मैंने दोस्तों सितंबर 2022 में एक्सिनोस वेरिएंट परचेस किया था S21 FE का। बहुत ही बढ़िया फोन था दोस्तों, जो आप कैमरा सेंसर की अगर बात करें, सॉफ्टवेयर अपडेट्स की बात करें, सॉफ्टवेयर की क्वालिटी की बात करें, डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करें, सब कुछ में S21 FE का जो एक्सिनोस वेरिएंट था बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। लेकिन उसमें दोस्तों हीटिंग की प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा आ रही थी because of Exynos 2100 processor. तो उस वजह से दोस्तों मैंने S21 FE का एक्सिनोस वेरिएंट सितंबर 2023 में सेल कर दिया था। और फिर दोस्तों दिसंबर 2023 में मैंने फिर से Samsung Galaxy S21 FE का स्नैपड्रैगन वेरिएंट परचेस किया था बिकॉज दो चीज़ें दोस्तों मुझे S21 FE में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी थी। पहला तो हो गया उसका कैमरा सेटअप, मतलब कि कैमरा सेटअप के लिए S21 FE तो फेमस है ही है, लेकिन साथ में दोस्तों जो वन UI का सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है और जो हमें अपडेट्स की क्वालिटी मिलती है, मतलब महीना खत्म होता ही नहीं था कि अपडेट्स हमें पहले ही मिल जाते थे। तो इन दो चीज़ों की वजह से दोस्तों मैंने फिर से S21 FE को परचेस किया था। चलिए दोस्तों अभी फटाफट से बात कर लेते हैं S21 FE के पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स के बारे में। और मैं दोस्तों पॉइंट टू पॉइंट आप लोगों को कहने वाला हूँ कि ये ये चीज़ें पॉजिटिव है S21 FE की और ये ये चीज़ें नेगेटिव है। और एंडिंग में दोस्तों आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपको कौन कौन सी चीज़ें S21 FE की परचेज अच्छी लगती है तो आप उसे परचेस करिएगा, क्या क्या चीज़ें बुरी लगती है तो आप उसे परचेज मत करिएगा। मैं मतलब अपनी तरफ से कुछ भी ऐड करने वाला नहीं हूँ because S21 FE एक ऐसा फोन है ना दोस्तों कि अगर आप एक टाइप पर्टिकुलर टाइप के यूज़र है तो आपको S21 FE बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप दूसरे टाइप के इंसान हैं तो आपको S21 FE बिल्कुल भी पसंद नहीं आने वाला। इसलिए मैं पॉइंट टू पॉइंट आप लोगों को कहूँगा, आप एंडिंग में आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि आपको S21 FE purchase करना है या फिर नहीं करना है। तो सबसे पहले दोस्तों पॉजिटिव्स की अगर बात करें तो S21 FE का डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, उसके बाद हमें बिल्ड क्वालिटी अच्छी मिलती है, इन हैंड फील बहुत ही ज़्यादा अच्छा है because 6.4 इंच का हमें डिस्प्ले मिलता है, तो कॉम्पैक्ट फोन होने की वजह से इन हैंड फील बहुत ही ज़्यादा अच्छा है S21 FE का। उसके बाद कैमरा की quality one of the best है अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज़। और S21 FE का I P sixty eight rating हमें मिलती है और सैमसंग का एक ब्रांड वैल्यू मिलता है, तो बहुत सारे लोग सैमसंग का ब्रांड वैल्यू के लिए सैमसंग का फ़ोन खरीदते हैं। और उसके बाद दोस्तों S21 FE में जो हमें वन UI software मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, यूज़र फ्रेंडली है।
और जो अपडेट्स की क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है in the Samsung Galaxy S twenty one F E. तो ये सभी चीज़ें दोस्तों हमें S twenty one F E में अच्छी मिलती है और इन्हीं सब रीजंस की वजह से दोस्तों मैंने भी S twenty one F E को दो दो बार परचेस किया था। लेकिन वो कहते हैं ना दोस्तों सारी चीज़ें अच्छी नहीं होती है। तो अब बात करते हैं नेगेटिव्स के ऊपर कि क्यों आपको S twenty one F E नहीं लेना चाहिए। और मेनली दोस्तों चार पॉइंट है। एक हो गया हीटिंग, परफॉर्मेंस, बैटरी लाइफ और charging speed. Heating S twenty one F E में बहुत ही ज़्यादा होती है। अगर आप नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ी हाई टेम्परेचर एरिया में रहते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप सिटी वगैरह में रहते हैं, तब आपको नोटिस होगा दोस्तों कि आप थोड़ा फोन को यूज करेंगे फोन बहुत ही ज़्यादा हीट हो जाता है। उसके बाद अगर सेकंड नेगेटिव पॉइंट की बात करें दोस्तों वो होता है गेमिंग परफॉर्मेंस और हैवी यूजर परफॉर्मेंस। अगर आप S twenty one F E ऐसा सोचकर ले रहे हैं कि इसमें मैं बहुत ही ज़्यादा गेमिंग करूंगा या फिर बहुत ही ज़्यादा फोटो एडिटिंग वीडियो एडिटिंग करूंगा, तब जाकर दोस्तों मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि आप S twenty one F E को मत लीजिए, because performance for a normal user S twenty one F E की बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। लेकिन जहाँ बात आती है दोस्तों हैवी यूजर्स की या फिर गेमर्स की, वहाँ पर S twenty one F E का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बेकार हो जाता है। और अगर तीसरे रीजन की बात करें तो दोस्तों वो है इसका battery life. S twenty one F E का सच में दोस्तों बैटरी लाइफ बहुत ही ज़्यादा बेकार है। आपको कम से कम दिन में दो बार फोन को चार्ज करना पड़ता है और बैटरी लाइफ अच्छी नहीं होने के बावजूद भी दोस्तों हमें चार्जिंग स्पीड भी अच्छी नहीं मिलती, मतलब कि एक डेढ़ घंटे में फोन फुल चार्ज होता है। तो ये चार नेगेटिव पॉइंट दोस्तों S twenty one F E में हमें मिलते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों कंक्लूजन की कि क्या आपको S twenty one F E twenty twenty four में लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो मैंने पहले ही कहा था दोस्तों S twenty one F E एक बहुत ही क्या कहते हैं मिक्स्ड फ़ोन है, मतलब कि हर यूज़र के लिए नहीं बना है। कुछ यूज़र को S twenty one F E बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, कुछ यूज़र को बिल्कुल ही S twenty one F E बेकार लगेगा। इसलिए मैंने पॉजिटिव्स एक तरफ आप लोगों को बता दिए, एक तरफ नेगेटिव्स बता दिए। अब आपके ऊपर है दोस्तों, आप डिसाइड करिए कि आपको कैसा फ़ोन चाहिए। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र है, आपको कैमरा सेंट्रिक फ़ोन चाहिए, आपको अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस चाहिए, अच्छा डिस्प्ले की क्वालिटी चाहिए, देन आप S twenty one F E को परचेस कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ दोस्तों अगर आप एक ऐसे यूज़र है जहाँ पर आप दिन भर गेमिंग करते हैं या फिर फोटो एडिटिंग वीडियो एडिटिंग करते हैं या फिर आपको अच्छी बैटरी लाइफ चाहिए या फिर आपको हीटिंग होने वाला फ़ोन पसंद नहीं है, तब जाकर दोस्तों मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि आप S twenty one F E को परचेस मत करिएगा। तो ये पूरा डिसीजन दोस्तों आपके ऊपर है कि आप लोगों को S twenty one F E purchase करना है तो क्यों करना है और परचेस नहीं करना है तो क्यों नहीं करना है। मैंने दोनों ही रीजंस आप लोगों को बता दिए हैं और I hope कि आप अच्छे से डिसाइड करेंगे कि आपको S twenty one F E two thousand twenty four में लेना है या नहीं लेना है। और I hope कि दोस्तों वीडियो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगे। अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। अगली वीडियो मुलाकात होगी। जय हिंद, वंदे मातरम।